हर दिन घर से निकलने से पहले हमारी आकांक्षा होती है कि पूरा दिन कुष्णुमा व्यतीत हो हर काम में सपलता मिले अगर आप किसी सुब कारी के लिए घर से जा रहे हैं तो आपको कुछ उपाय जरूर आजमाने चाहिए इनको आजमाने से आपको सुब परिनाम अवश्य मिलेंगे साथियों आज हम आपको बताएंगे कि किस दिन घर से निकलते समय क्या उपाय करके घर से निकले ताकि आपको कारी में सपलता जरूर मिले नमस्कार और स्वागत है आपका हिंदूज मिस्ट्री के इस खास वीडियो में साथियों सोमार के दिन अगर आप कोई सु भास ध्यान रखे कि सीसा तूटा हुआ ना हो साथियों मंगलवार के दिन कोई भी शुबकारिय के लिए निकले तो पहले गुड़ खाकर निकले जो तीस के अनुसार इस दिन गुड़ खाकर निकलने से आपका दिन कुशनुमा बना रहेगा और वेवसा या परतिश्टान में किसी से जगडा नहीं होगा वहीं अगर आप बुद्दुवार के दिन कोई भी शुबकारिय करने के लिए घर से निकलते हैं तो पहले घर से निकलते समय धनिया जरूर खाएं धनिया की पत्ती या सूका धनिया दोनों में से कुछ भी खाकर निकल सकते हैं इससे आपको कारिय में सफलता जरूर मिलेगी साथियों गुरुवार के दिन कोई भी शुबकारिय करने के लिए घर से निकलते समय पीले रंग के कपड़े पहन कर निकले अगर घर में केले का पेड़ हो तो उसके धरसन करके जाएं इसके साथ ही जीरा खाकर घर से निकले आपको शपलत अवश्य मिलेगी शुक्रवार के दिन कोई भी शुबकारिय करने से पहले धई खाकर घर से निकलने पर आपको कारिय में सफलता अवश्य मिलेगी सन्निवार के दिन घर से निकलते समय अदरक खाकर निकलना चाहिए ऐसा करने से आपको शुबकारियों में सफलता जरूर मि प्रफलता मिलेगी तो सातियों अपने कारियों को सपल बनाने के लिए हर दिन के अनुसार बताए गए उपाई करें आपको सपलता अवश्य मिलेगी आज के लिए बस इतना ही आशा करते हैं कि हमारे दूरा दी गई जानकारी से आप सहमत होंगे ऐसे ही रोचक तत्यों के बा में रहिए हिंदूजम मिश्ट्री के साथ धन्यवाद जैसी अराम